So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ जो अपडेट्स है वो मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। IOC की अगर हम बात करें तो शेयर में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। 4.85 रुपीज़ के अराउंड तक की एक अच्छी रैली स्टॉक ने आज बताई है। मॉर्निंग से ही स्टॉक कंटिन्यूसली अच्छे रिटर्न दे रहा है। वही अगर हम बात करें स्टॉक 174 के अराउंड अभी ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। और वही अगर बात कर ले लास्ट फाइव डेज़ की भी, तो लास्ट फाइव डेज़ में भी शेयर अगर देखें तो आठ रुपये पच्चीस पैसे के अराउंड तक की एक बेहतरीन तेज़ी बता चुका है। वही बात करें एक महीने की तो स्टॉक में हमें गिरावट भी नज़र आती है, साथ ही स्टॉक में एक ग्रोथ भी नज़र आती है। यानी स्टॉक अगर देखें तो एक तगड़े अपसाइड डाउन मोमेंटम बताता हुआ नजर आ रहा है। बट 19 मार्च के बाद, वही अगर देखें 19 मार्च के बाद स्टॉक अभी तक पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। और जो लेवल्स हमने पहले डिस्कस किए थे उन लेवल्स के हिसाब से शेयर यहाँ पर आगे बढ़ रहा है और आगे भी हम पॉजिटिव रहने वाले हैं। और आज अगर देखें काफ़ी अच्छी बढ़त रही। आ, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई थी जिसके बारे में मैंने कल भी डिस्कस किया था और आज फिर से एक बड़ी न्यूज़ आ रही है रशिया से रिलेटेड। तो पहले हम कल एक न्यूज़ आई थी उसे डिस्कस करें तो यहाँ पर अगर देखें पैनासोनिक और IOC form JV to make Li ion batteries in India. तो पैनासोनिक और IOC जो है यहाँ पर ली आयन बैटरीज बनाने का काम कर रही है। दोनों के बीच अगर देखें एक बड़ी यहाँ पर अगर देखा एक बड़ा एग्रीमेंट साइन हुआ है और इस एग्रीमेंट के साइन होने के बाद ये यहाँ पर काम पर लगने वाले हैं। जापानीज इलेक्ट्रॉनिक कंपनी है Panasonic, white white goods and tech solution solution giant Panasonic is setting up a joint venture with state run Indian Oil to manufacture lithium ion batteries and energy storage system in India. तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये ईवी के ईवी की जो फील्ड है उसमें आगे बढ़ रहे हैं और इसका बेनिफिट भी आ, मिल मिला है स्टॉक को। वही अगर देखें तो और एक पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है यहाँ पर IOC से related. Indian Oil Corporation set to tap spot oil market as Russian term deal lapse. तो यहाँ पर अगर देखें तो जो रोसनेफ्ट है, रोसनेफ्ट के साथ इनकी जो डील है वो ख़त्म हो रही थी। यहाँ पर अगर देखें जो रोसनेफ्ट है उसकी जो डील है वो 31 मार्च के अराउंड अराउंड यहाँ पर अगर देखें ख़त्म हो चुके हैं। और वही अगर देखें तो यहाँ पर IOC की ओर से इस कॉन्ट्रैक्ट को जो एक्सपायर हो रहा है इस कॉन्ट्रैक्ट, तो उससे यहाँ पर रिन्यू कर लिया गया, तो एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो यहाँ पर अगर देखिए रोन सैप, यहाँ पर Rosneft and Indian Oil Corporation have had to renew an oil supply deal that expired in March. तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें रिन्यू कर लिया और ये रिन्यूएशन के बाद ही यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में जो ग्रोथ नज़र आई है आज, वो ग्रोथ काफ़ी बेहतरीन है। काफ़ी तगड़े रिटर्न यहाँ पर ये जो कंपनी है IOC जो है वो देता हुआ नज़र आ रहा है। तो इन सब न्यूज़ का यहाँ पर पॉजिटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ रहा है, इस पॉइंट का आपको ध्यान रखो। और लेवल्स भी मैंने कल कुछ लेवल्स भी डिस्कस किए थे कि यहाँ पर कुछ आईएमपी लेवल्स है उनके बारे में आपको ध्यान देनी चाहिए, तो लेवल भी हमने डिस्कस किया। तीन करोड़ के अराउंड तक अगर आप देखोगे ट्रेड वैल्यू स्टॉक में देखने को मिलता है, तीन करोड़ के अराउंड तक का एक ट्रेड वैल्यू है जो स्टॉक में देखने को मिल रहा है। दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें आ, कल देखने को मिला था। इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। और जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी आप क्लियरली देख सकते हो, पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आते हैं। हंड्रेड परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं इसके लेवल्स की कि लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं स्टॉक में। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके ऊपर इंपॉर्टेंट चीज़ है जिनके ऊपर हमें फोकस रखना चाहिए। तो कौन से ऐसे लेवल्स हैं, तो यहाँ पर हम आ जाती है आ जाते हैं IOC के चार्ट के ऊपर कि IOC का चार्ट किस तरीके से काम कर रहा है, किस तरीके के रिटर्न हमें इस पर्टिकुलर शेयर में देखने को मिल रहा है। और वही अगर देखें, एक मिनट गाइस, तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो वन आवर के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट मिल रहा है। जो लेवल हम पहले से डिस्कस करते आ रहे थे फाइनली उन लेवल्स के अराउंड यहाँ पर ये जो स्टॉक है पहुँच गया है। क्लियरली आप देखोगे एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न जो है स्टॉक में यहाँ पर बन रहा था। काफ़ी टाइम से हमें डिस्कस कर रहे थे, काफ़ी टाइम से हमने ये डिस्कशन किया हुआ था, लेवल्स भी आपके साथ शेयर किया था कि स्टॉक में एक proper falling wedge type pattern यहाँ पर बन रहा है और इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न का आज अगर देखेंगे तो यहाँ पर हमें ब्रेकआउट भी मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है, आ, मिल जाता है कि स्टॉक में अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट्स यहाँ पर मिल रहे हैं, काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट के साथ ये जो शेयर है आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो स्टॉक में ऊपर से रेजिस्टेंस थे, डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो शेयर में सपोर्ट नज़र आते हैं, तो एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। वही अगर देखा जाए तो कल भी हमने कुछ चीज़ें कही थी, वो आगे डिस्कस करूँगा, पर उससे पहले अगर आप देखोगे तो स्टॉक ने फाइनली यहाँ पर एक अच्छा तगड़ा ब्रेकआउट दे दिया है, जिसका हम काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे कि यहाँ पर शेयर में ब्रेकआउट मिलेगा। एग्जैक्टली ब्रेकआउट यहाँ पर दे दिया और यहाँ से हम उम्मीद कर रहे हैं कि शेयर में यहाँ से एक तगड़े रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। और वही चीज़ अगर देखें तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी तो यहाँ पर शेयर में काफ़ी अच्छी रैली बनी और जो लेवल जो सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हमने डिस्कस किया था उस सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का भी ब्रेकआउट यहाँ पर मिला है। एग्जैक्टली आप देख भी सकते हो।
स्टॉक में यहाँ पर डाउन साइड की ओर से सपोर्ट नज़र आ रहा है काफ़ी अच्छे। ऊपर से अगर आप देखोगे रेजिस्टेंस है तो इस प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद ही स्टॉक में ब्रेकआउट मिला। ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर गया, सस्टेन करके और अच्छे रैली और अच्छे रिटर्न जो है स्टॉक में हमें देखने को मिल रहा है। तो इस पॉइंट को लेकर भी आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो। आने वाले टाइम में स्टॉक में अगर आप देखोगे तो और अच्छी रैली और तगड़े रिटर्न जो है हमें देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। अब बारी आती है नेक्स्ट स्टॉक की, तो नेक्स्ट शेयर जो है हमारा उसका नाम है R E C limited. R E C limited की अगर हम बात करें तो चार सौ तिरसठ रुपये पचास पैसे के अराउंड तक की क्लोजिंग है। स्टॉक में रिटर्न अगर देखें तो मॉर्निंग में शेयर में गिरावट आई थी, लगभग यहाँ पर अगर देखें आठ साढ़े आठ रुपये के अराउंड गिर गया। उसके बाद स्टॉक में दस रुपये के अराउंड तक की तेज़ी रही। पाँच दिन की अगर बात करें इसमें भी अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में क्लियरली आप देख सकते हो जो आर ई सी है उनको एक काफ़ी बड़ा अवार्ड मिला है, स्कॉच ई एस जी अवार्ड इन्हें मिला है twenty twenty four for renewable energy financing financing excellence. तो यहाँ पर ये चीज़ के ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए। और वही अगर हम देखें तो यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी को फाइनेंस करने के लिए काफ़ी बड़ा अवार्ड है। और डिवीडेंड से रिलेटेड कुछ अपडेट्स डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पर अगर देखें चार रुपये पचास पैसे का डिवीडेंड मिला था और जिन जिन लोगों ने अट्ठाईस मार्च से पहले ख़रीदा है उन्हें डिवीडेंड मिल गया होगा। और यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉक में सत्रह अप्रैल 2024 के अराउंड राउंड आपको यहाँ पर पेमेंट मिल जाएगा। तो जो डिवीडेंड का पेमेंट है वो यहाँ पर मिलने वाला है सत्रह अप्रैल 2024 के अराउंड। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हो। तो बिल्कुल जल्दी आपको डिवीडेंड भी यहाँ पर आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाने वाला है। तो ओवरऑल यहाँ पर अगर देखें जो IOC और आर ई सी है वो बेहतरीन शेयर है और IOC में तो बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर हमें ऑलरेडी मिल रहा है। तो आर ई सी की भी अगर हम बात करें तो आर ई सी में किन लेवल्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, क्या लेवल्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखें तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में कई फ्लक्चुएशंस नज़र आ रहे हैं। बट कल जो लेवल हमने डिस्कस किया थे उन लेवल्स के हिसाब से शेयर में अगर देखें एक फॉल आया, एक गिरावट कंटिन्यू हुई और यहाँ पर इसने सस्टेन किया, क्योंकि मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था कि ये कंसोलिडेट यहाँ पर कर रहा है। तो कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक ने यहाँ पर सस्टेन किया, एक वी शेप रिकवरी बताई, साइडवेज है, अगेन एक अच्छा मोमेंटम हम अपसाइड की ओर एक्सपेक्ट इससे कर सकते हैं। तो वेट करेंगे आगे इसमें क्या होता है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो हम डिस्कस कर चुके हैं इस पर्टिकुलर शेयर में, इन इस पर्टिकुलर वीडियो में इन शेयर्स को लेकर। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you.